नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शवागते दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में बहुती बड़ा शमतकार होने वाले हैं जिया दोसों हम आप शिबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में शारे दुखों का अंत होने वाले हैं, अब आप शिबी की जुनकाल में कुछों की बारिश होने वाली हैं, जिया दोसों हम आप शिबी को बता दे कि पिछले कई शमयों से आपकी जुनकाल में लगातार बता दे कि आप यह बात तो जानते ही हैं कि भगवान के घर देर हैं अंधेर नहीं है जा दोसों भगवान व्यक्ति के मदद अवश्च करते हैं बले वह अपना रूप में नाये लेकिन दोस्तों रूप बदल कर किशी शंकेत के दौरा उनकी एशे मदद करते हैं उनकी जीवन ही बदल जाता है जी दोसों और आप शिवी के भी जुनकाल में जो गरहों के स्थिती बनने वाली है जो गरहों में गोजर होने वाले हैं आपको बहुत भड़ा धन देने वाले गरह है जीदोसों हम आप शिवी को यह बात बताएंगे कि यह पेड़ कौन जयगव पर है और इंकी पेहचान आपके शैकर सकते हैं केश्य यह पेशा आपको प्राप्त हो शकता है धनकेश्य आपको मिल सकता है शबी जनकारियां पूरी तरह गरह गोचर पर निमीद है साधी साध दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में कौश विशिय शाउधिया क्षराओं नहीं होगी तो दोस्वो वीडियो को अंत तक दिखे हैं तोस्वो आप भूल अपसी लखे olduğ मालक्षमी के जल्चे भक्त हैं कि तो बशलें और ओ सच्चे मशली करें था ज्रुष में तोसमा रिक समिक आश्रीबाद आप सब्सक्राओं जिया दोसुँ तो आएगो दोसुँ बात करते हैं शुरूअट करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत इच्छी ग्यान से तो एक बार भगवान श्रीकिष्ण से अर्जुन बोले कि केशव जब मिर्त्यू शभी की होनी है तो हम शत्संग भजन सेवा शिम्रन क्यों क जो इंसान मौज मस्तिक करता है मिर्द्य तो उसकी भी होगी तो दोस्तों भगवान श्रीक जी ने जुन से कहा कि है पार्थ बिल्ली जब चूहे को पकड़ती है तो दातों से पकड़कर उसे मार कर खा जाती है लेकिन जब उन्हीं दातों से जब अपने बच्चों को है पर परिणाम अलग अलग होता है ठीक उशी परकार मिर्द्य श्रभी क्यों होगी पर एक प्रभु के धाम में और दुसरा चौरासी के चकर में जी या दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण का हिया ग्यान अगर आपको सच्चा लगा हो इन पर यकिन हुआ तो वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिए जय श्रीकिष्णा रादे रादे तो आई दोस्तों सके शाद बात करते हैं कि अब आप श्रभी की जुनकाल में या पेशों का पेड़ आपको कहां पर मिलेगा कैसे या दस कडोरों का धन आप श्रभी को मिलेगा मालक्षमी का अश्रभाद आपकी जुनकाल पर जो होगा कौन-कौन शी बड़े कुछ कुब्रे आपको देने वाले हैं शादे शाद दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में कौन-कौन शी विशेश शाव धनिया रखने चाहिए तो आई दोस्तो का थोड़ा आशावी ध्यान नहीं रखेंगे तो यकीन ऐखने आपको मिल ही नहीं पाएगा कि दोस्तों जाने अन्जाने में आप गलती कर देंगे और यह धन आपके हां से बंसित हो जाएगा तो वह बाते हैं नहीं जहां पर धन की बात आती है मान लक्ष्मी का आवाश वही होता है जहां पर शुक शुविधाय होता है जहां पर शुक शुविधाय होती है जे दोसों हम आप शुविधाय को बता दें कि जिसके घर में शुक शुविधाय होती है यकीन मानि उनके घर में मान लक्ष्मी का आवाश आवशी होता है तबी दोस्तों आपको हुआ को शब से पहले मानना होगा कि कहीन मान अवसी मालक्षमी को करना चाहिए कुछ उपाय को करना चाहिए जी दोस्तों शबसे बड़ी और शबसे महत पूंचीज है तब दोस्तों आपको यह धन यह पेशा मिलेगा इसको प्राप्त करने के लिए मालक्ष्मी आपको कुछ शंकेत देने वाले हैं जी दोस्तों ऐसे ही आपको यह धन नहीं मिल सकता तो द अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत ही बड़े बड़े चमतकार करते हैं कुछ इसे शंकेत देते हैं कि उनके जुनकाल में पूरी तरह बदलाव हो जाते हैं जी दोस्तों कई बार तो मालक्ष्मी का एशा चमतकार हुआ है कि देखते ही देखते कई लोग का दिन बदल दिन दुगनी रात चोगनी तरक्वी करने लगते हैं जे दोसों और आपके भी जुलकाल में एशे ही प्रस्तिती का निर्मान श्वेंग मालक्षमी करने वाले हैं जे दोसों और या पेड़ की नीची जो पेशा है आप शबी को पराप्त होने वाले हैं जे दोसों शब्से परिल्सों आप शबी को बता दे कि मालक्षमी के कुछ शंकेतों को आप शमझे जे दोसों अगर आपके शाम के शमें आपके घर में हला गुला होता हो या पीर आपके आज पास में हला गुला होता हो जो कि आप पूजा के अस्तान पर कहीं पर बेठते हो और आपको शुनाई देता हो, तो दोस्टों वह पूजा आपका 시फल नहीं होगा, वह कारी आपका शपल नहीं होगा, मालक्षमिन से प्रशनell शंतुर्ष नहीं होगी, तो दोस्तों आपको प्रीशन काल में करना क्या है कि जब भी आप अपने घर में पूजा करें कोई भी शुब मंगलिक कारी करें तो दोस्तों एशे अस्थान पर करें जहांपर किसी के लडाई के जगडे के या फिर एशे हला जो ताना शाहिके हो वो आपके कानों में नहीं क expects और आपका मन आपका आत्म, शत्म के पास शमार्पीत रहना रहना चाहिए, इंशे, पर्शन तो होगी शाथी आपके भाग को भी चम्त का देंगी। इन बातों का विश्राज़ ध्यान आपको अपने जूनकाल पर रकने vert you तभी दोसों ये धन आपको प्रापत हो सकते हैं स्थानों पर ही मा लक्ष्मी का वास होता है तभी दोसों आपके घर मेंभी पेशों की बरखता होगी तभी आपके घर प्रमवेश के लयुकत करतेवाइन कि आपके कशिव को niez नीचे अनर्त को मिलेगा या पेड कहाँ पर है के शी आप पहांचान सकते हैं कौन सो व्यक्ति आपको इस जगह ले जा सकता है तो आप करते हैं पूरे विस्तार शी दोस्व माप शिव को बता दें कि आपके गर के पश्चमी और उत्री कौन में जो भी पेड़ आपको दिखाई दे दोस्व यकीन मानिए वह पेड़ आपके जीवन को ही बदल देगा लेकिन दोस्व आप केश्व पहचान सकते हैं कि कौन से पेड़ की निचे या धन है केश्व आपने प्राप कर सकते हैं आखिर आपको यह में कौन सी शावदिया रखना चाहिए शवी जानकारियों को दोस्व जान ले तभी यह चीज आप के उपर काम करेगा जीज दोसों सबसे पहले दोस्व आप शिवी को बता दे कि अपने मन को शाप कर ले अपने धिर्दय को शाप कर ले और सट्चे मन से शुभा उठकर मालक्ष्मी के मंत्रों का आप जाप करें जीज दोस्व जब तक आपका मन पूरी तरह से पवित्र न जल हैं तो दोस्व उन्हें लेकर शुभा उठकर अपने आपको पभित्र करकर दोसों उठकर और अपने गर के उत्तरी और पश्मी कौन के सामने जो भी आपको पेड दिखाई दे घ्यान रख्चिएगा कि कोई भी आपको जाते देखने पाई दो 750 बजे के वीच में जा सकते हैं जो कि मालक्षमी की ढूड़ती है जो कि आपको उन पेशं की और अखिशत करेगा जैए कि तीनग से लेकर फाउजे के बीच का जो श्रमे होगा मालक्षमी के अमरित बेला का मुहरत पेला का अश्रमे होगा जो के दोस्तों धन की और आपको खिसता तरा जाएगा तो दोस्तों आपके घर से पस्यमी और उत्री कौन में जो भी पेड़ दिखाए दे दोस्तों उनके शामने आपको जाना है और दो और ध्यान रखेगा कि एक हाथ का गड़ा करने के बाद उस पर एक लोटा पानी रखने के बाद उसमें एक फूल और यहां शिंदूर डाल दे पैर को पीछे करके और मुणने के बाद दोस्तों आपको दोबारा पैर की तरब देखना नहीं है जे दोस्तों और घर चले आना ह और दोस्तों अगली शुबह आपको जाकर देखना है कि वह फूल और शिंदूर उस गड़े में है तो दोस्तों यकीर मानिए उस पेड़ की निचे आपको यहां कड़ों का धन प्राप्त हो जाएगा ज्या दोस्तों और एक बात ध्यान में रखें कि जब भी आप यह शिक पेड़ की रीचे जाए जब भी आप इस शुबकारियों को करने जा रहे हैं तो दोस्तों किसी को भी ना बोले और ना ही कोई आपको टोक पाई इसके लिए आपको अमरी तबिला के श्यमी में जाना है तीन से पांच बज़े की बीच में जाना है जिए दोस्तों यकीन मान लक्षमी आपके उपर से उठ जाएंगी और यह पेशों का खर्चा तो तुरद हो जाएगा कि दोस्तों मान लक्षमी का हार ही घमंड है तो दोस्तों कभी भी घमंड ना करें और नहीं इस पेशी के बारे में किसी को बताए दोस्तों अपने जनकाल की शबीर दोस्तों मान लक्षमी के उपर अपने आपको शुमिर्ट पिल करें कि दोस्तों मान लक्षमी ही है जो कि आपके जीवन को बदल सकती है जो कि आपके भाग वो चमका शकती है शातर साथ दोस्तों आप शुक बता दें कि अधन प्राप्त होने के बाद आपको कौन शे विश चीना देकर पैर शुकर उससे अशिरुबाद लें एशा करने से मालक्ष्मी प्रशन होती है धन की प्राप्ति होती रहती है आपको एशा लगतार तीन शुक्रवार तक करते रहना होगा जे दोस्थों तोसे तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें धन्यवाद